C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है अध्याय चार, जलवायु, पृष्ठ संख्या 28। पिछले दो अध्यायों में आप हमारे देश की स्थलाकृतियों एवं अपवाह के बारे में सुन चुके हैं। किसी क्षेत्र के प्राकृतिक पर्यावरण को समझने के लिए आवश्यक तीन मूल तत्वों में से दो तत्व यही हैं। इस अध्याय में आप तीसरे तत्व अर्थात हमारे देश की वायुमंडलीय अवस्था के बारे में जानेंगे। हम दिसंबर में ऊनी वस्त्र क्यों पहनते हैं अथवा मई का महीना गर्म एवं असुविधाजनक क्यों होता है या जून एवं जुलाई में वर्षा क्यों होती है? इन सभी प्रश्नों के उत्तर आप Bharat की जलवायु का अध्ययन करके जान सकते हैं। एक विशाल क्षेत्र में लंबे समयावधि अर्थात 30 वर्ष से अधिक में मौसम की अवस्थाओं तथा विविधताओं का कुल योग ही जलवायु है। मौसम एक विशेष समय में एक क्षेत्र के वायुमंडल की अवस्था को बताता है। मौसम तथा जलवायु के तत्व जैसे तापमान, वायुमंडलीय दाब, पवन, आर्द्रता तथा वर्षण एक ही होते हैं। आपने अवश्य ध्यान दिया होगा कि मौसम की अवस्था प्रायः एक दिन में ही कई बार बदलती है, लेकिन फिर भी कुछ सप्ताह, महीनों तक वायुमंडलीय अवस्था लगभग एक समान ही बनी रहती है, जैसे दिन गर्म या ठंडे, हवादार या शांत, आसमान बादलों से घिरा या साफ तथा आर्द्र या शुष्क हो सकते हैं। महीनों के औसत वायुमंडलीय अवस्था के आधार पर वर्ष को ग्रीष्म, शीत या वर्षा ऋतुओं में विभाजित किया गया है। विश्व को अनेक जलवायु प्रदेशों में बांटा गया है। क्या आप जानते हैं कि Bharat की जलवायु कैसी है तथा ऐसा क्यों है? इस संबंध में हम इस अध्याय में जानेंगे। क्या आप जानते हैं मानसून शब्द की व्युत्पत्ति अरबी शब्द मौसम से हुई है, जिसका शाब्दिक अर्थ है मौसम। मानसून का अर्थ एक वर्ष के दौरान वायु की दिशा में ऋतु के अनुसार परिवर्तन है। Bharat की जलवायु को मानसूनी जलवायु कहा जाता है। एशिया में इस प्रकार की जलवायु मुख्यतः दक्षिण तथा दक्षिण पूर्व में पाई जाती है। सामान्य प्रतिरूप में लगभग एक रूपता होते हुए भी देश की जलवायु अवस्था में स्पष्ट प्रादेशिक भिन्नताएँ हैं। आइए हम दो महत्वपूर्ण तत्व तापमान एवं वर्षण को लेकर देखें कि एक स्थान से दूसरे स्थान पर तथा एक मौसम से दूसरे मौसम में इनमें किस प्रकार की भिन्नता है। गर्मियों में राजस्थान के मरुस्थल में कुछ स्थानों का तापमान लगभग 50 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच जाता है, जबकि जम्मू कश्मीर के पहलगाम में तापमान लगभग 20 डिग्री सेल्सियस रहता है। सर्दी की रात में जम्मू कश्मीर में द्रास का तापमान माइनस पैंतालीस डिग्री सेल्सियस तक हो सकता है, जबकि थिरुवनंतपुरम में ये 22 डिग्री सेल्सियस हो सकता है। क्या आप जानते हैं कुछ क्षेत्रों में रात एवं दिन के तापमान में बहुत अधिक अंतर होता है। थार के मरुस्थल में दिन का तापमान 50 डिग्री सेल्सियस तक हो सकता है, जबकि उसी रात ये नीचे गिरकर 15 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच सकता है। दूसरी ओर केरल या अंडमान एवं निकोबार में दिन तथा रात का तापमान लगभग समान ही रहता है। पृष्ठ संख्या उनतीस। अब वर्षण की ओर ध्यान दें। वर्षण के रूप तथा प्रकार में ही नहीं, बल्कि इसकी मात्रा एवं ऋतु के अनुसार वितरण में भी भिन्नता होती है। हिमालय में वर्षण अधिकतर हिम के रूप में होता है तथा देश के शेष भाग में ये वर्षा के रूप में होता है। वार्षिक वर्षण में भिन्नता मेघालय में 400 सेंटीमीटर से लेकर लद्दाख एवं पश्चिमी राजस्थान में ये 10 सेंटीमीटर से भी कम होती है। देश के अधिकतर भागों में जून से सितंबर तक वर्षा होती है, लेकिन कुछ क्षेत्रों जैसे तमिलनाडु तट पर अधिकतर वर्षा अक्टूबर एवं नवंबर में होती है। सामान्य रूप से तटीय क्षेत्रों के तापमान में अंतर कम होता है। देश के आंतरिक भागों में मौसमी या ऋतुनिष्ठ अंतर अधिक होता है। उत्तरी मैदान में वर्षा की मात्रा सामान्यतः पूर्व से पश्चिम की ओर घटती जाती है। ये भिन्नताएँ लोगों के जीवन में विविधता लाती हैं, जो उनके भोजन, वस्त्र और घरों के प्रकार में दिखती हैं। ज्ञात कीजिए, राजस्थान में घरों की दीवार मोटी तथा छत चपटी क्यों होती है? तराई क्षेत्र तथा गोवा एवं मैंगलोर में ढाल वाली छतें क्यों होती हैं? असम में प्रायः कुछ घर बाँस के खंभों अर्थात स्टिल्ट पर क्यों बने होते हैं? जलवायु नियंत्रण। किसी भी क्षेत्र की जलवायु को नियंत्रित करने वाले छह प्रमुख कारक हैं अक्षांश, तुंगता अर्थात ऊंचाई, वायुदाब एवं पवन तंत्र, समुद्र से दूरी, महासागरीय धाराएँ तथा उच्चावच लक्षण। पृथ्वी की गोलाई के कारण इसे प्राप्त सौर ऊर्जा की मात्रा अक्षांशों के अनुसार अलग-अलग होती है। इसके परिणाम स्वरूप तापमान विषुवत वृत्त से ध्रुवों की ओर सामान्यतः घटता जाता है। जब कोई व्यक्ति पृथ्वी की सतह से ऊंचाई की ओर जाता है तो वायुमंडल की सघनता कम हो जाती है तथा तापमान घट जाता है। इसलिए पहाड़ियाँ गर्मी के मौसम में भी ठंडी होती हैं। किसी भी क्षेत्र का वायु दाब एवं पवन तंत्र उस स्थान के अक्षांश तथा ऊंचाई पर निर्भर करती है। इस प्रकार ये तापमान एवं वर्षा के वितरण को प्रभावित करता है। समुद्र का जलवायु पर समकारी प्रभाव पड़ता है। जैसे जैसे समुद्र से दूरी बढ़ती है, ये प्रभाव कम होता जाता है एवं लोग विषम मौसमी अवस्थाओं को महसूस करते हैं। इसे महाद्वीपीय अवस्था अर्थात गर्मी में बहुत अधिक गर्म एवं सर्दी में बहुत अधिक ठंडा कहते हैं।
महासागरीय धाराएँ समुद्र से तट की ओर चलने वाली हवाओं के साथ तटीय क्षेत्रों की जलवायु को प्रभावित करती हैं। उदाहरण के लिए, कोई भी तटीय क्षेत्र जहाँ गर्म या ठंडी जलधाराएँ बहती हैं और वायु की दिशा समुद्र से तट की ओर हो, तब वो तट गर्म या ठंडा हो जाएगा। ज्ञात कीजिए, विश्व के अधिकतर मरुस्थल उपोष्ण कटिबंधीय भागों में स्थित महाद्वीपों के पश्चिमी किनारे पर क्यों स्थित हैं? अंत में, किसी स्थान की जलवायु को निर्धारित करने में उच्चावच की भी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। ऊँचे पर्वत ठंडी एवं गर्म वायु को अवरोधित करते हैं। यदि उनकी ऊंचाई इतनी हो कि वे वर्षा लाने वाली वायु के रास्तों को रोकने में सक्षम होते हैं तो ये उस क्षेत्र में वर्षा का कारण भी बन सकते हैं। पर्वतों के पवन विमुख ढाल अपेक्षाकृत सूखे रहते हैं। पृष्ठ संख्या तीस। Bharat की जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक। अक्षांश। कर्क वृत्त देश के मध्य भाग, पश्चिम में कच्छ के रन से लेकर पूर्व में मिजोरम से होकर गुजरती है। देश का लगभग आधा भाग कर्क वृत्त के दक्षिण में स्थित है, जो उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र है। कर्क वृत्त के उत्तर में स्थित शेष भाग उपोष्ण कटिबंधीय है। इसलिए Bharat की जलवायु में उष्ण कटिबंधीय जलवायु एवं उपोष्ण कटिबंधीय जलवायु दोनों की विशेषताएँ उपस्थित हैं। ऊंचाई। Bharat के उत्तर में हिमालय पर्वत है। इसकी औसत ऊंचाई लगभग 6000 मीटर है। Bharat का तटीय क्षेत्र भी विशाल है, जहाँ अधिकतम ऊंचाई लगभग 30 मीटर है। हिमालय मध्य एशिया से आने वाली ठंडी हवाओं को भारतीय उपमहाद्वीप में प्रवेश करने से रोकता है। इन्हीं पर्वतों के कारण इस क्षेत्र में मध्य एशिया की तुलना में ठंड कम पड़ती है। वायु दाब एवं पवन। Bharat में जलवायु तथा संबंधित मौसमी अवस्थाएँ वायुमंडलीय अवस्थाओं से संचालित होती हैं, जो इस प्रकार हैं। वायुदाब एवं धरातलीय पवनें, ऊपरी वायु परिसंचरण तथा पश्चिमी चक्रवाती विक्षोभ एवं उष्णकटिबंधीय चक्रवात। Bharat उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवनों अर्थात ट्रेड विंड्स वाले क्षेत्र में स्थित है। ये पवनें उत्तरी गोलार्ध के उपोष्णकटिबंधीय उच्च दाब पट्टियों से उत्पन्न होती हैं। ये दक्षिण की ओर बहती कोरियालिस बल के कारण दाहिनी ओर विक्षेपित होकर विषुवतीय निम्न दाब वाले क्षेत्रों की ओर बढ़ती हैं। सामान्यतः इन पवनों में नमी की मात्रा बहुत कम होती है, क्योंकि ये स्थलीय भागों पर उत्पन्न होती हैं एवं बहती हैं। इसलिए इन पवनों के द्वारा वर्षा कम या नहीं होती है। इस प्रकार Bharat को शुष्क क्षेत्र होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है। आइए सुनिए क्यों। कोरियालिस बल। पृथ्वी के घूर्णन के कारण उत्पन्न आभासी बल को कोरियालिस बल कहते हैं।
इस बल के कारण पवनें उत्तरी गोलार्ध में दाहिनी ओर तथा दक्षिणी गोलार्ध में बाईं ओर विक्षेपित हो जाती हैं। इसे फेरल का नियम भी कहा जाता है। Bharat का वायु दाब एवं पवन तंत्र अद्वितीय है। शीत ऋतु में हिमालय के उत्तर में उच्च दाब होता है। इस क्षेत्र की ठंडी शुष्क हवाएँ दक्षिण में निम्न दाब वाले महासागरीय क्षेत्र के ऊपर बहती हैं। ग्रीष्म ऋतु में आंतरिक एशिया एवं उत्तर पूर्वी Bharat के ऊपर निम्न दाब का क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। इसके कारण गर्मी के दिनों में वायु की दिशा पूरी तरह से परिवर्तित हो जाती है। वायु दक्षिण में स्थित हिंद महासागर के उच्च दाब वाले क्षेत्र से दक्षिण पूर्वी दिशा में बहते हुए विषुवत वृत्त को पार कर दाहिनी ओर मुड़ते हुए भारतीय उपमहाद्वीप पर स्थित निम्न दाब की ओर बहने लगती हैं। इन्हें दक्षिण पश्चिम मानसून पवनों के नाम से जाना जाता है। ये पवनें कोष्ण महासागरों के ऊपर से बहती हैं, नमी ग्रहण करती हैं तथा Bharat की मुख्य भूमि पर वर्षा करती हैं। इस प्रदेश में ऊपरी वायु परिसंचरण पश्चिमी प्रवाह के प्रभाव में रहता है। इस प्रवाह का एक मुख्य घटक जेट धारा है। जेट धाराएँ लगभग 27 डिग्री से 30 डिग्री उत्तर अक्षांशों के बीच स्थित होती हैं, इसलिए इन्हें उपोष्ण कटिबंधीय पश्चिमी जेट धाराएँ कहा जाता है। Bharat में ये जेट धाराएँ ग्रीष्म ऋतु को छोड़कर पूरे वर्ष हिमालय के दक्षिण में प्रवाहित होती हैं। इस पश्चिमी प्रवाह के द्वारा देश के उत्तर एवं उत्तर पश्चिमी भाग में पश्चिमी चक्रवाती विक्षोभ आते हैं। गर्मियों में सूर्य की आभासी गति के साथ ही उपोष्ण कटिबंधीय पश्चिमी जेट धारा हिमालय के उत्तर में चली जाती है। एक पूर्वी जेट धारा, जिसे उपोष्ण कटिबंधीय पूर्वी जेट धारा कहा जाता है, गर्मी के महीनों में प्रायद्वीपीय Bharat के ऊपर लगभग 14 डिग्री उत्तरी अक्षांश में प्रवाहित होती है। जेट धारा ये एक सक्रिय पटनी में स्थित क्षोभ मंडल में अत्यधिक ऊंचाई अर्थात 12000 मीटर से अधिक वाली पश्चिमी हवाएँ होती हैं। इनकी गति गर्मी में 110 किलोमीटर प्रति घंटा एवं सर्दी में एक सौ चौरासी किलोमीटर प्रति घंटा होती है। बहुत सी अलग-अलग जेट धाराओं को पहचाना गया है। उनमें सबसे स्थिर मध्य अक्षांशीय एवं उपोष्ण कटिबंधीय जेट धाराएँ हैं। पश्चिमी चक्रवातीय विक्षोभ। सर्दी के महीनों में उत्पन्न होने वाला पश्चिमी चक्रवातीय विक्षोभ भूमध्य सागरीय क्षेत्र से आने वाले पश्चिमी प्रवाह के कारण होता है।
वे प्रायः Bharat के उत्तर एवं उत्तर पश्चिमी क्षेत्रों को प्रभावित करते हैं। उष्णकटिबंधीय चक्रवात मानसूनी महीनों के साथ-साथ अक्टूबर एवं नवंबर के महीनों में आते हैं तथा ये पूर्वी प्रवाह के एक भाग होते हैं एवं देश के तटीय क्षेत्रों को प्रभावित करते हैं। क्या आपने आंध्र प्रदेश एवं उड़ीसा के तटों पर उनके द्वारा किए गए विनाश के बारे में पढ़ा या सुना है? पृष्ठ संख्या 31। इस पृष्ठ पर दो मानचित्र हैं। पहले चित्र में, चित्र संख्या 4.2 में भारतीय उपमहाद्वीप में जनवरी महीने के दौरान मौसम की स्थिति को दर्शाया गया है। एक एरो अर्थात धरातलीय पवन दर्शा रहा है, दो एरो उपोष्ण पश्चिमी जेट स्ट्रीम को दर्शा रहा है। चित्र संख्या 4.3 भारतीय उपमहाद्वीप में जून महीने के दौरान मौसम की स्थिति को दर्शा रहा है। सिंगल लाइन धरातलीय पवनों को दर्शा रही है, डबल डैश उष्णकटिबंधीय पूर्वी जेट स्ट्रीम को दर्शा रहे हैं और डबल लाइन उपोष्ण पश्चिमी जेट स्ट्रीम को दर्शा रही हैं। पृष्ठ संख्या 32। भारतीय मानसून। Bharat की जलवायु मानसूनी पवनों से बहुत अधिक प्रभावित है। ऐतिहासिक काल में Bharat आने वाले नाविकों ने सबसे पहले मानसून परिघटना पर ध्यान दिया था। पवन तंत्र की दिशा उलट जाने अर्थात उत्क्रमण के कारण उन्हें लाभ हुआ, चूँकि उनके जहाज पवन के प्रवाह की दिशा पर निर्भर थे। अरबवासी जो व्यापारियों की तरह Bharat आए थे, उन लोगों ने पवन तंत्र के इस मौसमी उत्क्रमण को मानसून का नाम दिया। इस पृष्ठ पर एक चित्र है, चित्र संख्या 4.1, जिसमें मानसून के आगमन को दर्शाया गया है। मानसून का प्रभाव उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में लगभग 20 डिग्री उत्तर एवं 20 डिग्री दक्षिण के बीच रहता है। मानसून की प्रक्रिया को समझने के लिए आइए ये महत्वपूर्ण तथ्य समझें। अ, स्थल तथा जल के गर्म एवं ठंडे होने की विभ्रेदी प्रक्रिया के कारण Bharat के स्थलभाग पर निम्न दाब का क्षेत्र उत्पन्न होता है, जबकि इसके आसपास के समुद्रों के ऊपर उच्च दाब का क्षेत्र बनता है। ब, ग्रीष्म ऋतु के दिनों में अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र की स्थिति गंगा के मैदान की ओर खिसक जाती है। ये विषुवतीय गर्त है जो प्रायः विषुवत वृत्त से पाँच डिग्री उत्तर में स्थित होता है। इसे मानसून ऋतु में मानसून गर्त के नाम से भी जाना जाता है। स, हिंद महासागर में मेडागास्कर के पूर्व लगभग 20 डिग्री दक्षिण अक्षांश के ऊपर उच्च दाब वाला क्षेत्र होता है। इस उच्च दाब वाले क्षेत्र की स्थिति एवं तीव्रता भारतीय मानसून को प्रभावित करती है। द ग्रीष्म ऋतु में हिमालय के उत्तर पश्चिमी जेट धाराओं का तथा भारतीय प्रायद्वीप के ऊपर उष्णकटिबंधीय पूर्वी जेट धाराओं का प्रभाव होता है। अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र। ये विषुवतीय अक्षांशों में विस्तृत गर्त एवं निम्न दाब का क्षेत्र होता है। यहीं पर उत्तर पूर्वी एवं दक्षिण पूर्वी व्यापारिक पवनें आपस में मिलती हैं। ये अभिसरण क्षेत्र विषुवत वृत्त के लगभग समानांतर होता है, लेकिन सूर्य की आभासी गति के साथ-साथ ये उत्तर या दक्षिण की ओर खिसकता है। इसके अतिरिक्त दक्षिणी महासागरों के ऊपर दाब की अवस्थाओं में परिवर्तन भी मानसून को प्रभावित करता है। सामान्यतः जब दक्षिण प्रशांत महासागर के उष्णकटिबंधीय पूर्वी भाग में उच्च दाब होता है, तब हिंद महासागर के उष्णकटिबंधीय पूर्वी भाग में निम्न दाब होता है। लेकिन कुछ विशेष वर्षों में वायु दाब की स्थिति विपरीत हो जाती है तथा पूर्वी प्रशांत महासागर के ऊपर हिंद महासागर की तुलना में निम्न दाब का क्षेत्र बन जाता है। दाब की अवस्था में इस नियतकालिक परिवर्तन को दक्षिणी दोलन के नाम से जाना जाता है। डार्विन, उत्तरी ऑस्ट्रेलिया, हिंद महासागर 12 डिग्री 30 मिनट दक्षिण 131 डिग्री पूर्व तथा ताहिती, प्रशांत महासागर 18 डिग्री दक्षिण, एक सौ उनचास डिग्री पश्चिम के दाब के अंतर की गणना मानसून की तीव्रता के पूर्वानुमान के लिए की जाती है। अगर दाब का अंतर ऋणात्मक है तो इसका अर्थ होगा औसत से कम तथा विलंब से आने वाला मानसून। एल नीनो दक्षिणी दोलन से जुड़ा हुआ एक लक्षण है। ये एक गर्म समुद्री जलधारा है जो पेरू की ठंडी धारा के स्थान पर प्रत्येक दो या पाँच वर्ष के अंतराल में पेरू तट से होकर बहती है। दाब की अवस्था में परिवर्तन का संबंध एल नीनो से है, इसलिए इस परिघटना को ENSO E N S O El Nino दक्षिणी दोलन कहा जाता है। एल नीनो ठंडी पेरू जलधारा के स्थान पर अस्थायी तौर पर गर्म जलधारा के विकास को एल नीनो का नाम दिया गया है। एल नीनो स्पेनिश शब्द है जिसका अर्थ होता है बच्चा, जो कि बेबी क्राइस्ट को व्यक्त करता है, क्योंकि ये धारा क्रिसमस के समय बहना शुरू करती है। एल निनो की उपस्थिति समुद्र की सतह के तापमान को बढ़ा देती है तथा उस क्षेत्र में व्यापारिक पवनों को शिथिल कर देती है। पृष्ठ संख्या 33। मानसून का आगमन एवं वापसी।
व्यापारिक पवनों के विपरीत मानसूनी पवनें नियमित नहीं हैं, लेकिन ये स्पंदमान प्रकृति की होती हैं। उष्णकटिबंधीय समुद्रों के ऊपर प्रवाह के दौरान ये विभिन्न वायुमंडलीय अवस्थाओं से प्रभावित होती हैं। मानसून का समय जून के आरंभ से लेकर मध्य सितंबर तक 100 से 120 दिनों के बीच होता है। इसके आगमन के समय सामान्य वर्षा में अचानक वृद्धि हो जाती है तथा लगातार कई दिनों तक ये जारी रहती है। इसे मानसून प्रस्फोट अर्थात फटना कहते हैं तथा इसे मानसून पूर्व बौछारों से पृथक किया जा सकता है। सामान्यतः जून के प्रथम सप्ताह में मानसून भारतीय प्रायद्वीप के दक्षिणी छोर से प्रवेश करता है। इसके बाद ये दो भागों में बंट जाता है, अरब सागर शाखा एवं बंगाल की खाड़ी शाखा। अरब सागर शाखा लगभग 10 दिन बाद 10 जून के आसपास मुंबई पहुँचती है। ये एक तीव्र प्रगति है। बंगाल की खाड़ी शाखा भी तीव्रता से आगे की ओर बढ़ती है तथा जून के प्रथम सप्ताह में असम पहुँच जाती है। ऊँचे पर्वतों के कारण मानसून पवनें पश्चिम में गंगा के मैदान की ओर मुड़ जाती हैं। मध्य जून तक अरब सागर शाखा सौराष्ट्र, कच्छ एवं देश के मध्य भागों में पहुँच जाती है। अरब सागर शाखा एवं बंगाल की खाड़ी शाखा दोनों गंगा के मैदान के उत्तर पश्चिम भाग में आपस में मिल जाती हैं। दिल्ली में सामान्यतः मानसूनी वर्षा बंगाल की खाड़ी शाखा से जून के अंतिम सप्ताह में लगभग 29 जून तक होती है। जुलाई के प्रथम सप्ताह तक मानसून पश्चिमी उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा तथा पूर्वी राजस्थान में पहुँच जाता है। मध्य जुलाई तक मानसून हिमाचल प्रदेश एवं देश के शेष हिस्सों में पहुँच जाता है। इसका विवरण पृष्ठ संख्या 31 पर चित्र संख्या 4.3 के माध्यम से दिया गया है। मानसून की वापसी अपेक्षाकृत एक क्रमिक प्रक्रिया है, जो Bharat के उत्तर पश्चिमी राज्यों से सितंबर में प्रारंभ हो जाती है। इसकी व्याख्या एक नक्शे के माध्यम से पृष्ठ संख्या 34 पर चित्र संख्या 4.4 के माध्यम से की गई है। मध्य अक्टूबर तक मानसून प्रायद्वीप के उत्तरी भाग से पूरी तरह पीछे हट जाता है। प्रायद्वीप के दक्षिणी आधे भाग में वापसी की गति तीव्र होती है। दिसंबर के प्रारंभ तक देश के शेष भाग से मानसून की वापसी हो जाती है। द्वीपों पर मानसून की सबसे पहली वर्षा होती है। ये क्रमशः दक्षिण से उत्तर की ओर अप्रैल के अंतिम सप्ताह से लेकर मई के प्रथम सप्ताह तक होती है। मानसून की वापसी भी क्रमशः दिसंबर के प्रथम सप्ताह से जनवरी के प्रथम सप्ताह तक उत्तर से दक्षिण की ओर होती है। इस समय देश का शेष भाग शीत ऋतु के प्रभाव में होता है। पृष्ठ संख्या चौंतीस।
पृष्ठ संख्या 34 पर चित्र संख्या 4.4 के माध्यम से मानसून के आगमन को दर्शाया गया है। पृष्ठ संख्या 35। ऋतुएँ। मानसूनी जलवायु की विशेषता एक विशिष्ट मौसमी प्रतिरूप होता है। एक ऋतु से दूसरे ऋतु में मौसम की अवस्थाओं में बहुत अधिक परिवर्तन होता है। विशेषकर देश के आंतरिक भागों में ये परिवर्तन अधिक मात्रा में परिलक्षित होते हैं। तटीय क्षेत्रों के तापमान में बहुत अधिक भिन्नता नहीं होती है, यद्यपि यहाँ वर्षा के प्रारूपों में भिन्नताएँ होती हैं। आप अपने क्षेत्र में कितने प्रकार की ऋतुओं का अनुभव करते हैं? Bharat में मुख्यतः चार ऋतुओं को पहचाना जा सकता है। ये हैं शीत ऋतु, ग्रीष्म ऋतु, कुछ क्षेत्रीय विविधताओं के साथ मानसून के आगमन तथा वापसी का काल। शीत ऋतु। उत्तरी Bharat में शीत ऋतु मध्य नवंबर से आरंभ होकर फरवरी तक रहती है। Bharat के उत्तरी भागों में दिसंबर एवं जनवरी सबसे ठंडे महीने होते हैं। तापमान दक्षिण से उत्तर की ओर बढ़ने पर घटता जाता है। पूर्वी तट पर चेन्नई का औसत तापमान 24 डिग्री सेल्सियस से 25 डिग्री सेल्सियस के बीच होता है, जबकि उत्तरी मैदान में ये 10 डिग्री सेल्सियस से 15 डिग्री सेल्सियस के बीच होता है। दिन गर्म तथा रातें ठंडी होती हैं। उत्तर में तुषारापात सामान्य है तथा हिमालय के ऊपरी ढालों पर हिमपात होता है। इस ऋतु में देश में उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवनें प्रवाहित होती हैं। ये स्थल से समुद्र की ओर बहती हैं तथा इसलिए देश के अधिकतर भाग में शुष्क मौसम होता है। इन पवनों के कारण कुछ मात्रा में वर्षा तमिलनाडु के तट पर होती है, क्योंकि वहाँ ये पवनें समुद्र से स्थल की ओर बहती हैं। देश के उत्तरी भाग में एक कमजोर उच्च दाब का क्षेत्र बन जाता है, जिसमें हल्की पवनें इस क्षेत्र से बाहर की ओर प्रवाहित होती हैं। उच्चावच से प्रभावित होकर ये पवन पश्चिम तथा उत्तर पश्चिम से गंगा घाटी में बहती हैं। सामान्यतः इस मौसम में आसमान साफ, तापमान तथा आर्द्रता कम एवं पवनें शिथिल तथा परिवर्तित होती हैं। शीत ऋतु में उत्तरी मैदानों में पश्चिम एवं उत्तर पश्चिम से चक्रवाती विक्षोभ का अंतर्वाह विशेष लक्षण है। ये कम दाब वाली प्रणाली भूमध्य सागर एवं पश्चिमी एशिया के ऊपर उत्पन्न होती है तथा पश्चिमी पवनों के साथ Bharat में प्रवेश करती है। इसके कारण शीतकाल में मैदानों में वर्षा होती है तथा पर्वतों पर हिमपात, जिसकी उस समय बहुत अधिक आवश्यकता होती है। यद्यपि शीतकाल में वर्षा, जिसे स्थानीय तौर पर महावट कहा जाता है, उसकी कुल मात्रा कम होती है, लेकिन ये रबी फसलों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होती है। प्रायद्वीपीय भागों में शीत ऋतु स्पष्ट नहीं होती है। समुद्री पवनों के प्रभाव के कारण शीत ऋतु में भी यहाँ तापमान के प्रारूप में न के बराबर परिवर्तन होता है।
ग्रीष्म ऋतु। सूर्य के उत्तर की ओर आभासी गति के कारण भूमंडलीय ताप पट्टी उत्तर की तरफ़ खिसक जाती है। मार्च से मई तक Bharat में ग्रीष्म ऋतु होती है। ताप पट्टी के स्थानांतरण के प्रभाव का पता विभिन्न अक्षांशों पर मार्च से मई के दौरान रिकॉर्ड किए गए तापमान को देखकर लगाया जा सकता है। मार्च में दक्कन के पठार का उच्च तापमान लगभग 38 डिग्री सेल्सियस होता है। अप्रैल में मध्य प्रदेश एवं गुजरात का तापमान लगभग 42 डिग्री सेल्सियस होता है। मई में देश के उत्तर पश्चिमी भागों का तापमान सामान्यतः 45 डिग्री सेल्सियस होता है। प्रायद्वीपीय Bharat में समुद्री प्रभाव के कारण तापमान कम होता है। देश के उत्तरी भाग में ग्रीष्मकाल में तापमान में वृद्धि होती है तथा वायुदाब में कमी आती है। मई के अंत में उत्तर पश्चिम में थार के रेगिस्तान से लेकर पूर्व एवं दक्षिण पूर्व में पटना तथा छोटा नागपुर पठार तक एक कम दाब का लंबवत क्षेत्र उत्पन्न होता है। पवन का परिसंचरण इस गर्त के चारों ओर प्रारंभ होता है। लू ग्रीष्मकाल का एक प्रभावी लक्षण है। ये धूल भरी गर्म एवं शुष्क पवनें होती हैं, जो कि दिन के समय Bharat के उत्तर एवं उत्तर पश्चिमी क्षेत्रों में चलती हैं। कभी-कभी ये देर शाम तक जारी रहती हैं। इस हवा का सीधा प्रभाव घातक भी हो सकता है। उत्तरी Bharat में मई महीने के दौरान सामान्यतः धूल भरी आंधियाँ आती हैं। ये आंधियाँ अस्थायी रूप से आराम पहुंचाती हैं, क्योंकि ये तापमान को कम कर देती हैं तथा अपने साथ ठंडे समीर एवं हल्की वर्षा लाती हैं। इस मौसम में कभी-कभी तीव्र हवाओं के साथ गरज वाली मूसलाधार वर्षा भी होती है। इसके साथ प्रायः हिमवृष्टि भी होती है। वैशाख के महीने में होने के कारण पश्चिम बंगाल में इसे काल वैशाखी कहा जाता है। ग्रीष्म ऋतु के अंत में कर्नाटक एवं केरल में प्रायः पूर्व मानसूनी वर्षा होती है। इसके कारण आम जल्दी पक जाते हैं तथा प्रायः इसे आम्र वर्षा भी कहा जाता है। पृष्ठ संख्या 36। इस पृष्ठ पर चित्र संख्या 4.5 के माध्यम से Bharat के नक्शे में मानसून का अंत दर्शाया गया है। पृष्ठ संख्या सैंतीस। वर्षा ऋतु या मानसून का आगमन। जून के प्रारंभ में उत्तरी मैदानों में निम्न दाब की अवस्था तीव्र हो जाती है। ये दक्षिणी गोलार्ध की व्यापारिक पवनों को आकर्षित करता है। ये दक्षिण पूर्व व्यापारिक पवनें दक्षिणी समुद्रों के उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में उत्पन्न होती हैं। चूँकि ये पवनें गर्म महासागरों के ऊपर से होकर गुजरती हैं, इसलिए ये अपने साथ इस महाद्वीप में बहुत अधिक मात्रा में नमी लाती हैं। ये पवनें तीव्र होती हैं तथा 30 किलोमीटर प्रति घंटे के औसत वेग से चलती हैं। सुदूर उत्तर पूर्वी भाग को छोड़कर ये मानसूनी पवनें देश के शेष भाग में लगभग एक महीने में पहुँच जाती हैं। दक्षिण पश्चिम मानसून का Bharat में अंतर्वाह यहाँ के मौसम को पूरी तरह परिवर्तित कर देता है। मौसम के प्रारंभ में पश्चिम घाट के पवनमुखी भागों में भारी वर्षा लगभग 250 सेंटीमीटर से अधिक होती है। दक्कन का पठार एवं मध्य प्रदेश के कुछ भाग में भी वर्षा होती है। यद्यपि ये क्षेत्र वृष्टि छाया क्षेत्र में आते हैं। इस मौसम की अधिकतर वर्षा देश के उत्तर पूर्वी भागों में होती है। खासी पहाड़ी के दक्षिणी श्रृंखलाओं में स्थित मासिनराम विश्व में सबसे अधिक औसत वर्षा प्राप्त करता है। गंगा की घाटी में पूर्व से पश्चिम की ओर वर्षा की मात्रा घटती जाती है। राजस्थान एवं गुजरात के कुछ भागों में बहुत कम वर्षा होती है। मानसून से संबंधित एक अन्य परिघटना है वर्षा में विराम। इस प्रकार इसमें आर्द्र एवं शुष्क दोनों तरह के अंतराल होते हैं। दूसरे शब्दों में मानसूनी वर्षा एक समय में कुछ दिनों तक ही होती है। इनमें वर्षा रहित अंतराल भी होते हैं। मानसून में आने वाले ये विराम मानसूनी गर्त की गति से संबंधित होते हैं। विभिन्न कारणों से गर्त एवं इसका अक्ष उत्तर या दक्षिण की ओर खिसकता रहता है, जिसके कारण वर्षा का स्थानिक वितरण सुनिश्चित होता है। जब मानसून के गर्त का अक्ष मैदान के ऊपर होता है, तब इन भागों में वर्षा अच्छी होती है। दूसरी ओर जब अक्ष हिमालय के समीप चला जाता है, तब मैदानों में लंबे समय तक शुष्क अवस्था रहती है तथा हिमालय की नदियों के पर्वतीय जलग्रहण क्षेत्रों में विस्तृत वर्षा होती है। इस भारी वर्षा के कारण मैदानी क्षेत्रों में विनाशकारी बाढ़ें आती हैं एवं जान एवं माल की भारी क्षति होती है। उष्णकटिबंधीय निम्न दाब की तीव्रता एवं आवृत्ति भी मानसूनी वर्षा की मात्रा एवं समय को निर्धारित करती है। ये निम्न दाब का क्षेत्र बंगाल की खाड़ी के ऊपर बनता है तथा मुख्य स्थलीय भाग को पार कर जाता है। ये गर्त निम्न दाब के मानसून गर्त के अक्ष के अनुसार होता है। मानसून को इसकी अनिश्चितता के लिए जाना जाता है। शुष्क एवं आर्द्र स्थितियों की तीव्रता, आवृत्ति एवं समय काल में भिन्नता होती है। इसके कारण यदि एक भाग में बाढ़ आती है तो दूसरे भाग में सूखा पड़ता है। इसका आगमन एवं वापसी प्रायः अव्यवस्थित होता है। इसलिए ये कभी-कभी देश के किसानों के कृषि कार्यों को अव्यवस्थित कर देता है। मानसून की वापसी, पर्वतनीय मौसम।
अक्टूबर नवंबर के दौरान दक्षिण की तरफ़ सूर्य की आभासी गति के कारण मानसून गर्त या निम्न दाब वाला गर्त उत्तरी मैदानों के ऊपर शिथिल हो जाता है। धीरे धीरे उच्च दाब प्रणाली इसका स्थान ले लेती है। दक्षिण पश्चिम मानसून शिथिल हो जाते हैं तथा धीरे धीरे पीछे की ओर हटने लगते हैं। अक्टूबर के प्रारंभ में मानसून पवनें उत्तर के मैदान से हट जाती हैं। अक्टूबर एवं नवंबर का महीना गर्म वर्षा ऋतु से शीत ऋतु में परिवर्तन का काल होता है। मानसून की वापसी होने से आसमान साफ़ एवं तापमान में वृद्धि हो जाती है। दिन का तापमान उच्च होता है, जबकि रातें ठंडी एवं सुहावनी होती हैं। स्थल अभी भी आर्द्र होता है। उच्च तापमान एवं आर्द्रता वाली अवस्था के कारण दिन का मौसम असह्य हो जाता है। इसे सामान्यतः क्वार की उमस के नाम से जाना जाता है। अक्टूबर के उत्तरार्ध में, विशेषकर उत्तरी Bharat में तापमान तेज़ी से गिरने लगता है। क्या आप जानते हैं, मासिनराम विश्व में सबसे अधिक वर्षा वाला क्षेत्र है तथा स्टेलेगमाइट एवं स्टेलेक्टाइट गुफाओं के लिए प्रसिद्ध है। नवंबर के प्रारंभ में उत्तर पश्चिम Bharat के ऊपर निम्न दाब वाली अवस्था बंगाल की खाड़ी पर स्थानांतरित हो जाती है। ये स्थानांतरण चक्रवाती निम्न दाब से संबंधित होता है, जो कि अंडमान सागर के ऊपर उत्पन्न होता है। ये चक्रवात सामान्यतः Bharat के पूर्वी तट को पार करते हैं, जिनके कारण व्यापक एवं भारी वर्षा होती है। ये उष्णकटिबंधीय चक्रवात प्रायः विनाशकारी होते हैं। गोदावरी, कृष्णा एवं कावेरी नदियों के सघन आबादी वाले डेल्टा प्रदेशों में अक्सर चक्रवात आते हैं, जिसके कारण बड़े पैमाने पर जान एवं माल की क्षति होती है। कभी-कभी ये चक्रवात उड़ीसा, पश्चिम बंगाल एवं बांग्लादेश के तटीय क्षेत्रों में भी पहुँच जाते हैं। कोरोमंडल तट पर अधिकतर वर्षा इन्हीं चक्रवातों तथा अवदाबों से होती हैं। पृष्ठ संख्या 38, चित्र संख्या 4.6। Bharat के नक्शे में जून से सितंबर के बीच मौसमी वर्षा को दर्शाया गया है। जिन क्षेत्रों को गहरे बैंगनी रंग से रंगा गया है, वहाँ 400 से अधिक सेंटीमीटर में वर्षा होती है। वहाँ 400 से अधिक सेंटीमीटर वर्षा होती है। हल्के बैंगनी रंग वाले क्षेत्र 200 से 400 सेंटीमीटर वर्षा, गहरे नीले क्षेत्र 100 से 200 सेंटीमीटर वर्षा, हल्के नीले 60 से 100 सेंटीमीटर वर्षा, बहुत हल्के नीले 40 से 60 सेंटीमीटर वर्षा, सफेद पर कुछ नीले छींटों के साथ दर्शाए गए क्षेत्रों में 20 से 40 सेंटीमीटर और सफेद दर्शाए गए क्षेत्रों में शून्य से 20 सेंटीमीटर वर्षा होती है। पृष्ठ संख्या उनतालीस, Bharat के नक्शे में वार्षिक वर्षा का विवरण दिया गया है।
चित्र संख्या 4.7 के माध्यम से वार्षिक वर्षा का विवरण दिया गया है। पृष्ठ संख्या 40 पर कुछ समाचार पत्रों के अंशों में स्थानों तथा ऋतुओं के नाम वर्णित हैं। क्रियाकलाप एक। समय समय पर समाचार पत्रों में प्रकाशित स्थानों तथा ऋतुओं के नाम बताएँ। दो, मुंबई और चेन्नई की वर्षा की तुलना कीजिए और उनके अंतर के कारण दीजिए। तीन, वस्तुस्थिति अध्ययन के दृष्टिकोण से बाढ़ एक विपदा का मूल्यांकन करें। पृष्ठ संख्या इकतालीस। वर्षा का वितरण। पश्चिमी तट के भागों एवं उत्तर पूर्वी Bharat में लगभग 400 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा होती है, किंतु पश्चिमी राजस्थान एवं इससे सटे पंजाब, हरियाणा एवं गुजरात के भागों में 60 सेंटीमीटर से भी कम वर्षा होती है। दक्षिणी पठार के आंतरिक भागों एवं सह्याद्री के पूर्व में भी वर्षा की मात्रा समान रूप से कम होती है। इन क्षेत्रों में वर्षा की मात्रा कम क्यों होती है? जम्मू कश्मीर के लेह में भी वर्षण की मात्रा काफ़ी कम होती है। देश के शेष हिस्से में वर्षा की मात्रा मध्यम रहती है। हिमपात हिमालयी क्षेत्रों तक ही सीमित होता है। मानसून की प्रकृति के परिणाम स्वरूप एक वर्ष से दूसरे वर्ष होने वाले वार्षिक वर्षा की मात्रा में भिन्नता होती है। वर्षा की विषमता निम्न वर्षा वाले क्षेत्र जैसे राजस्थान, गुजरात के कुछ भाग तथा पश्चिमी घाटों के वृष्टि छाया प्रदेशों में अधिक पाई जाती है। अतः अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में बाढ़ें अधिक आती हैं, जबकि निम्न वर्षा वाले क्षेत्रों में सूखे की आशंका बनी रहती है। मानसून एकता का परिचायक। आप पहले ही सुन चुके हैं कि हिमालय अत्यंत ठंडी पवनों से भारतीय उपमहाद्वीप की रक्षा करता है। इसके कारण अपेक्षाकृत उच्च अक्षांशों के बावजूद उत्तरी Bharat में निरंतर ऊँचा तापमान बना रहता है। इसी प्रकार प्रायद्वीपीय पठार में तीनों ओर से समुद्रों के प्रभाव के कारण न तो अधिक गर्मी पड़ती है और न अधिक सर्दी। इस समकारी प्रभाव के कारण तापमान की दिशाओं में बहुत कम अंतर पाए जाते हैं, परंतु फिर भी भारतीय प्रायद्वीप पर मानसून की एकता का प्रभाव बहुत ही स्पष्ट है। पवन की दिशाओं का ऋतुओं के अनुसार परिवर्तन तथा उनसे संबंधित ऋतु की दशाएँ ऋतु चक्रों को एक लय प्रदान करती हैं। वर्षा की अनिश्चितताएँ तथा उसका असमान वितरण मानसून का एक विशिष्ट लक्षण है। संपूर्ण भारतीय भूदृश्य, इसके जीव तथा वनस्पति, इसका कृषि चक्र, मानव जीवन तथा उनके त्योहार उत्सव सभी इस मानसूनी लय के चारों ओर घूम रहे हैं।
उत्तर से दक्षिण तथा पूर्व से पश्चिम तक संपूर्ण भारतवासी प्रतिवर्ष मानसून के आगमन की प्रतीक्षा करते हैं। ये मानसूनी पवनें हमें जल प्रदान कर कृषि की प्रक्रिया में तेजी लाती हैं एवं संपूर्ण देश को एक सूत्र में बांधती हैं। नदी घाटियाँ जो इन जलों का संवहन करती हैं, उन्हें भी एक नदी घाटी इकाई का नाम दिया जाता है। पृष्ठ संख्या बयालीस। अभ्यास। यहाँ दिए गए चार विकल्पों में से सही उत्तर चुनें। एक, यहाँ दिए गए स्थानों में किस स्थान पर विश्व में सबसे अधिक वर्षा होती है? क, सिलचर, ख, चेरापूंजी, ग, मासिनराम, घ, गुवाहाटी। दो, ग्रीष्म ऋतु में उत्तरी मैदानों में बहने वाली पवन को इनमें से क्या कहा जाता है? क, कालवैशाखी, ख, व्यापारिक पवनें, ग, लू तथा घ इनमें से कोई नहीं। तीन, इनमें से कौन सा कारण Bharat के उत्तर पश्चिम भाग में शीत ऋतु में होने वाली वर्षा के लिए उत्तरदायी है? क, चक्रवातीय अवदाब, ख, पश्चिमी विक्षोभ, ग, मानसून की वापसी, घ, दक्षिण पश्चिम मानसून। चार, Bharat में मानसून का आगमन इनमें से कब होता है? क, मई के प्रारंभ में, ख, जून के प्रारंभ में, ग, जुलाई के प्रारंभ में अथवा घ, अगस्त के प्रारंभ में। पाँच, इनमें से कौन सी Bharat में शीत ऋतु की विशेषता है? क, गर्म दिन एवं गर्म रातें, ख, गर्म दिन एवं ठंडी रातें, ग, ठंडा दिन एवं ठंडी रातें, घ, ठंडा दिन एवं गर्म रातें। प्रश्न संख्या दो, इन प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में दीजिए। एक, Bharat की जलवायु को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारक हैं? दो, Bharat में मानसूनी प्रकार की जलवायु क्यों है? तीन, Bharat के किस भाग में दैनिक तापमान अधिक होता है एवं क्यों? चार, किन पवनों के कारण मालाबार तट पर वर्षा होती है? पाँच, जेट धाराएँ क्या हैं तथा वे किस प्रकार Bharat की जलवायु को प्रभावित करती हैं? छह, मानसून को परिभाषित करें। मानसून में विराम से आप क्या समझते हैं? सात, मानसून को एक सूत्र में बांधने वाला क्यों समझा जाता है? प्रश्न संख्या तीन, उत्तर Bharat में पूर्व से पश्चिम की ओर वर्षा की मात्रा क्यों घटती जाती है? प्रश्न संख्या चार, कारण बताएँ। एक, भारतीय उपमहाद्वीप में वायु की दिशा में मौसमी परिवर्तन क्यों होता है?
दो, Bharat में अधिकतर वर्षा कुछ ही महीनों में होती है। तीन, तमिलनाडु तट पर शीत ऋतु में वर्षा होती है। चार, पूर्वी तट के डेल्टा वाले क्षेत्र में प्रायः चक्रवात आते हैं। तथा पाँच, राजस्थान, गुजरात के कुछ भाग तथा पश्चिमी घाट का वृष्टि छाया क्षेत्र सूखा प्रभावित क्षेत्र है। प्रश्न संख्या पाँच, Bharat की जलवायु अवस्थाओं की केंद्रीय विभिन्नताओं को उदाहरण सहित समझाएँ। प्रश्न संख्या छह, मानसून अभिक्रिया की व्याख्या करें। प्रश्न संख्या सात, शीत ऋतु की अवस्था एवं उसकी विशेषताएँ बताएँ। प्रश्न संख्या आठ, Bharat में होने वाली मानसूनी वर्षा एवं उसकी विशेषताएँ बताएँ। मानचित्र कौशल। Bharat के रेखा मानचित्र पर इन्हें दर्शाएँ। एक 400 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा वाले क्षेत्र। दो 20 सेंटीमीटर से कम वर्षा वाले क्षेत्र। तीन, Bharat में दक्षिण पश्चिम मानसून की दिशा। परियोजना कार्य। एक, पता लगाएँ कि आपके क्षेत्र में एक विशेष मौसम से कौन से गाने, नृत्य, पर्व एवं भोजन संबंधित हैं। क्या Bharat के दूसरे क्षेत्रों से इनमें कुछ समानता है? दो, Bharat के विभिन्न क्षेत्रों के विशेष ग्रामीण मकानों तथा लोगों की वेशभूषा के फोटोग्राफ इकट्ठे कीजिए। देखिए कि क्या उनमें और उन क्षेत्रों की जलवायु की दशाओं तथा उच्चावच में कोई संबंध है। पृष्ठ संख्या तैंतालीस। स्वयं करने के लिए। एक, सारणी एक में दस प्रतिनिधि स्थानों के औसत माध्य मासिक तापमान तथा औसत मासिक वर्षा दिया गया है। इसका अध्ययन करके प्रत्येक स्थान के तापमान और वर्षा के आरेख बनाइए। इन आरेखों को देखकर आपको इन स्थानों के तापमान और वर्षा के अंतर का तुरंत पता चल जाएगा। यहाँ एक आरेख उदाहरण के लिए दिया गया है। क्या आप इसके अध्ययन से अपने देश की जलवायु की विभिन्न दशाओं के बारे में कोई अनुमान लगा सकते हैं? हमें आशा है कि इन्हें जानकर आपको बड़ी प्रसन्नता होगी। इनका अभ्यास कीजिए। उदाहरण के लिए चित्र एक में दिल्ली के तापमान और वर्षा का वर्णन है। वर्षा सेंटीमीटर में और तापमान सेल्सियस में है। दो, दस स्थानों को तीन भिन्न क्रमों में लिखिए। एक, विषुवत वृत्त से उनकी दूरी के क्रम में। दो, समुद्र तल से उनकी ऊंचाई के क्रम में। तीन, एक, सर्वाधिक वर्षा वाले दो स्थान। दो दो शुष्कतम स्थान। तीन, सर्वाधिक समान जलवायु वाले दो स्थान। चार, जलवायु में अत्यधिक अंतर वाले दो स्थान। पाँच, दक्षिण पश्चिमी मानसून से अरब सागर शाखा के द्वारा सर्वाधिक प्रभावित दो स्थान। छह, दक्षिण पश्चिमी मानसून की बंगाल की खाड़ी शाखा द्वारा सर्वाधिक प्रभावित दो स्थान।
सात, दोनों से प्रभावित दो स्थान। आठ, लौटती हुई तथा उत्तर पूर्वी मानसून से प्रभावित दो स्थान। नौ, पश्चिमी विक्षोभों के द्वारा शीत ऋतु में वर्षा प्राप्त करने वाले दो स्थान। दस, संपूर्ण Bharat में सर्वाधिक वर्षा वाले दो महीने। ग्यारह, यहाँ दिए गए महीनों में सर्वाधिक गर्म दो महीने। क, फरवरी, ख, अप्रैल, ग, मई, घ, जून। चार, अब ज्ञात कीजिए। तिरुवनंतपुरम तथा शिलोंग में जुलाई की अपेक्षा जून में अधिक वर्षा क्यों होती है? दो, जुलाई में तिरुवनंतपुरम की अपेक्षा मुंबई में अधिक वर्षा क्यों होती है? तीन, चेन्नई में दक्षिण पश्चिमी मानसून के द्वारा कम वर्षा क्यों होती है? चार, शिलोंग में कोलकाता की अपेक्षा अधिक वर्षा क्यों होती है? पाँच, कोलकाता में जुलाई में जून से अधिक वर्षा क्यों होती है? इसके विपरीत शिलोंग में जून में जुलाई से अधिक वर्षा क्यों होती है? छह, दिल्ली में जोधपुर से अधिक वर्षा क्यों होती है? पाँच, अब सोचिए ऐसा क्यों होता है? तिरुवनंतपुरम की जलवायु सम है। देश के अधिकतर भागों में मानसूनी वर्षा के समाप्त होने के बाद ही चेन्नई में अधिक वर्षा होती है। जोधपुर की जलवायु उष्ण मरुस्थलीय है। लेह में लगभग पूरे वर्ष मध्य वर्षण होता है। दिल्ली और जोधपुर में अधिकतर वर्षा लगभग तीन महीनों में होती है, लेकिन तिरुवनंतपुरम और शिलोंग में वर्ष के नौ महीनों तक वर्षा होती है। पृष्ठ संख्या चवालीस। पृष्ठ संख्या चवालीस पर तालिका संख्या एक दी गई है, जिसमें केंद्र, देशांतर, अक्षांश मीटर में जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर ये महीने दिए गए हैं तथा वार्षिक वर्षा का आकलन किया गया है।
केंद्र बेंगलुरु, देशांतर 12 डिग्री अट्ठावन मिनट उत्तर, अक्षांश 909 मीटर। जनवरी 20.5 सेल्सियस, फरवरी 22.7 सेल्सियस, मार्च 25.2 सेल्सियस, अप्रैल 27.1 सेल्सियस, मई 26.7 सेल्सियस, जून 24.2 सेल्सियस, जुलाई 23.0 सेल्सियस, अगस्त 23.0 सेल्सियस, सितंबर 23.1 सेल्सियस, अक्टूबर 22.9 सेल्सियस, नवंबर 18.9 सेल्सियस, दिसंबर 20.2 सेल्सियस।
वर्षा सेंटीमीटर में जनवरी शून्य पॉइंट सात सेंटीमीटर, फरवरी शून्य पॉइंट नौ सेंटीमीटर, मार्च एक पॉइंट एक सेंटीमीटर, अप्रैल चार पॉइंट पाँच सेंटीमीटर, मई दस पॉइंट सात सेंटीमीटर, जून सात पॉइंट एक सेंटीमीटर, जुलाई ग्यारह पॉइंट एक सेंटीमीटर, अगस्त तेरह पॉइंट सात सेंटीमीटर, सितंबर सोलह पॉइंट चार सेंटीमीटर, अक्टूबर पंद्रह पॉइंट तीन सेंटीमीटर, नवंबर छः पॉइंट एक सेंटीमीटर, दिसंबर एक पॉइंट तीन सेंटीमीटर। वार्षिक वर्षा अट्ठासी पॉइंट नौ सेंटीमीटर। केंद्र मुंबई। देशांतर 19 डिग्री उत्तर, अक्षांश मीटर में 11। तापमान जनवरी 24.4 सेल्सियस, फरवरी 24.4 सेल्सियस, मार्च 26.7 सेल्सियस, अप्रैल 28.3 सेल्सियस, मई 30.0 सेल्सियस, जून 28.9 सेल्सियस, जुलाई 27.2 सेल्सियस, अगस्त 27.2 सेल्सियस, सितंबर 27.2 सेल्सियस, अक्टूबर 27.8 सेल्सियस, नवंबर 27.2 सेल्सियस, दिसंबर 25.0 सेल्सियस। वर्षा सेंटीमीटर में जनवरी शून्य पॉइंट दो सेंटीमीटर, फरवरी शून्य पॉइंट दो सेंटीमीटर, मार्च अप्रैल का स्थान रिक्त छोड़ा गया है, मई एक पॉइंट आठ सेंटीमीटर, जून पचास पॉइंट छः सेंटीमीटर, जुलाई इकसठ पॉइंट शून्य सेंटीमीटर, अगस्त छत्तीस पॉइंट नौ सेंटीमीटर, सितंबर छब्बीस पॉइंट नौ सेंटीमीटर, अक्टूबर चार पॉइंट आठ सेंटीमीटर, नवंबर एक पॉइंट शून्य सेंटीमीटर, दिसंबर यह स्थान रिक्त छोड़ा गया है। वार्षिक वर्षा एक सौ तिरासी पॉइंट चार। केंद्र कोलकाता। देशांतर 22 डिग्री चौंतीस मिनट उत्तर। अक्षांश मीटर में छः। तापमान सेल्सियस में जनवरी 19.6 सेल्सियस, फरवरी 22.0 सेल्सियस, मार्च 27.1 सेल्सियस, अप्रैल 30.1 सेल्सियस, मई 30.4 सेल्सियस, जून 29.9 सेल्सियस, जुलाई 28.9 सेल्सियस, अगस्त 28.7 सेल्सियस, सितंबर 28.9 सेल्सियस, अक्टूबर 27.6 सेल्सियस, नवंबर 23.4 सेल्सियस, दिसंबर 19.7 सेल्सियस। वर्षा सेंटीमीटर में जनवरी 1.2 सेंटीमीटर, फरवरी 2.8 सेंटीमीटर, मार्च 3.4 सेंटीमीटर, अप्रैल 5.1 सेंटीमीटर, मई 13.4 सेंटीमीटर, जून उनतीस पॉइंट शून्य सेंटीमीटर, जुलाई 33.1 सेंटीमीटर, अगस्त 33.4 सेंटीमीटर, सितंबर 25.3 सेंटीमीटर, अक्टूबर 12.7 सेंटीमीटर, नवंबर 2.7 सेंटीमीटर, दिसंबर 0.4 सेंटीमीटर। वार्षिक वर्षा एक सौ बासठ पॉइंट पाँच।
केंद्र दिल्ली। देशांतर उनतीस डिग्री उत्तर। मीटर में अक्षांश 219। तापमान सेल्सियस में जनवरी 14.4 सेल्सियस, फरवरी 16.7 सेल्सियस, मार्च 23.3 सेल्सियस, अप्रैल 30.0 सेल्सियस, मई 33.3 सेल्सियस, जून 33.3 सेल्सियस, जुलाई 30.0 सेल्सियस, अगस्त 29.4 सेल्सियस, सितंबर 28.9 सेल्सियस, अक्टूबर 25.6 सेल्सियस, नवंबर 19.4 सेल्सियस, दिसंबर 15.6 सेल्सियस। वर्षा सेंटीमीटर में जनवरी 2.5 सेंटीमीटर, फरवरी 1.5 सेंटीमीटर, मार्च 1.3 सेंटीमीटर, अप्रैल 1.0 सेंटीमीटर, मई 1.8 सेंटीमीटर, जुलाई 19.3 सेंटीमीटर, अगस्त 17.8 सेंटीमीटर, सितंबर 11.9 सेंटीमीटर, अक्टूबर 1.3 सेंटीमीटर, नवंबर 0.2 सेंटीमीटर, दिसंबर 1.0 सेंटीमीटर। वार्षिक वर्षा सड़सठ पॉइंट शून्य सेंटीमीटर। केंद्र जोधपुर। देशांतर 26 डिग्री 18 मिनट उत्तर। मीटर में अक्षांश 224। तापमान सेल्सियस में जनवरी 16.8 सेल्सियस, फरवरी 19.2 सेल्सियस, मार्च 26.6 सेल्सियस, अप्रैल 29.8 सेल्सियस, मई 33.3 सेल्सियस, जून 33.9 सेल्सियस, जुलाई 31.3 सेल्सियस, अगस्त 29.0 सेल्सियस, सितंबर 20.1 सेल्सियस, अक्टूबर 27.0 सेल्सियस, नवंबर 20.1 सेल्सियस, दिसंबर 14.9 सेल्सियस। वर्षा सेंटीमीटर में जनवरी 0.5 सेंटीमीटर, फरवरी 0.6 सेंटीमीटर, मार्च 0.3 सेंटीमीटर, अप्रैल 0.3 सेंटीमीटर, मई 1.0 सेंटीमीटर, जून 3.1 सेंटीमीटर, जुलाई 10.8 सेंटीमीटर, अगस्त 13.1 सेंटीमीटर, सितंबर 5.7 सेंटीमीटर, अक्टूबर 0.8 सेंटीमीटर, नवंबर 0.2 सेंटीमीटर, दिसंबर 0.2 सेंटीमीटर। वार्षिक वर्षा 36.6। केंद्र चेन्नई। देशांतर 13 डिग्री चार मिनट उत्तर। अक्षांश मीटर में सात।
तापमान सेल्सियस में जनवरी 24.5 सेल्सियस, फरवरी 25.7 सेल्सियस, मार्च 27.7 सेल्सियस, अप्रैल 30.4 सेल्सियस, मई 33.0 सेल्सियस, जून 32.5 सेल्सियस, जुलाई 31.0 सेल्सियस, अगस्त 30.2 सेल्सियस, सितंबर 29.8 सेल्सियस, अक्टूबर 28.0 सेल्सियस, नवंबर 25.9 सेल्सियस, दिसंबर 24.7 सेल्सियस। वर्षा सेंटीमीटर में जनवरी 4.6 सेंटीमीटर, फरवरी 1.3 सेंटीमीटर, मार्च 1.3 सेंटीमीटर, अप्रैल 1.8 सेंटीमीटर, मई 3.8 सेंटीमीटर, जून 4.5 सेंटीमीटर, जुलाई 8.7 सेंटीमीटर, अगस्त 11.3 सेंटीमीटर, सितंबर 11.9 सेंटीमीटर, अक्टूबर 30.6 सेंटीमीटर, नवंबर 35.0 सेंटीमीटर, दिसंबर 13.9 सेंटीमीटर। वार्षिक वर्षा 128.6। केंद्र नागपुर। देशांतर 21 डिग्री 9 मिनट उत्तर। अक्षांश मीटर में 312। तापमान सेल्सियस में जनवरी 21.5 सेल्सियस, फरवरी 23.9 सेल्सियस, मार्च 28.3 सेल्सियस, अप्रैल 32.7 सेल्सियस, मई 35.5 सेल्सियस, जून 32.0 सेल्सियस, जुलाई 27.7 सेल्सियस, अगस्त 27.3 सेल्सियस, सितंबर 27.9 सेल्सियस, अक्टूबर 26.7 सेल्सियस, नवंबर 23.1 सेल्सियस, दिसंबर 20.7 सेल्सियस। वर्षा सेंटीमीटर में जनवरी 1.1 सेंटीमीटर, फरवरी 2.3 सेंटीमीटर, मार्च 1.7 सेंटीमीटर, अप्रैल 1.6 सेंटीमीटर, मई 2.1 सेंटीमीटर, जून 22.2 सेंटीमीटर, जुलाई 37.6 सेंटीमीटर, अगस्त 28.6 सेंटीमीटर, सितंबर 18.5 सेंटीमीटर, अक्टूबर 5.5 सेंटीमीटर, नवंबर 2.0 सेंटीमीटर, दिसंबर 1.0 सेंटीमीटर। वार्षिक वर्षा 124.2। केंद्र शिलोंग। देशांतर 24 डिग्री 34 मिनट उत्तर। अक्षांश मीटर में 1461। तापमान सेल्सियस में जनवरी 9.8 सेल्सियस, फरवरी 11.3 सेल्सियस, मार्च 15.9 सेल्सियस, अप्रैल 18.5 सेल्सियस, मई 19.2 सेल्सियस, जून 20.5 सेल्सियस, जुलाई 21.1 सेल्सियस, अगस्त 20.9 सेल्सियस, सितंबर 20.0 सेल्सियस, अक्टूबर 17.2 सेल्सियस, नवंबर 13.3 सेल्सियस, दिसंबर 10.4 सेल्सियस। वर्षा सेंटीमीटर में। जनवरी 1.4 सेंटीमीटर, फरवरी 2.9 सेंटीमीटर, मार्च 5.6 सेंटीमीटर, अप्रैल 14.6 सेंटीमीटर, मई 29.5 सेंटीमीटर, जून 47.6 सेंटीमीटर, जुलाई 35.9 सेंटीमीटर, अगस्त 34.3 सेंटीमीटर, सितंबर 30.2 सेंटीमीटर, अक्टूबर 18.8 सेंटीमीटर, नवंबर 3.8 सेंटीमीटर, दिसंबर 0.6 सेंटीमीटर। वार्षिक वर्षा 225.3। केंद्र तिरुवनंतपुरम। देशांतर 8 डिग्री उनतीस मिनट उत्तर। अक्षांश मीटर में इकसठ। तापमान सेल्सियस में जनवरी 26.7 सेल्सियस, फरवरी 27.3 सेल्सियस, मार्च 28.3 सेल्सियस, अप्रैल 28.7 सेल्सियस, मई 28.6 सेल्सियस, जून 26.6 सेल्सियस, जुलाई 26.2 सेल्सियस, अगस्त 26.2 सेल्सियस, सितंबर 26.5 सेल्सियस, अक्टूबर 26.7 सेल्सियस, नवंबर 26.6 सेल्सियस, दिसंबर 26.5 सेल्सियस। वर्षा सेंटीमीटर में जनवरी 2.3 सेंटीमीटर, फरवरी 2.1 सेंटीमीटर, मार्च 3.7 सेंटीमीटर, अप्रैल 10.6 सेंटीमीटर, मई 20.8 सेंटीमीटर, जून 35.6 सेंटीमीटर, जुलाई 22.3 सेंटीमीटर, अगस्त 14.6 सेंटीमीटर, सितंबर 13.8 सेंटीमीटर, अक्टूबर 27.3 सेंटीमीटर, नवंबर 20.6 सेंटीमीटर, दिसंबर 7.5 सेंटीमीटर। वार्षिक वर्षा एक सौ इक्यासी पॉइंट दो। केंद्र लेह। देशांतर 34 डिग्री उत्तर। अक्षांश मीटर में 3506। तापमान सेल्सियस में जनवरी जनवरी माइनस आठ पॉइंट पाँच सेल्सियस, फरवरी माइनस सात पॉइंट दो सेल्सियस, मार्च माइनस शून्य पॉइंट छः सेल्सियस, अप्रैल छः पॉइंट एक सेल्सियस, मई दस पॉइंट शून्य सेल्सियस, जून चौदह पॉइंट चार सेल्सियस, जुलाई सत्रह पॉइंट दो सेल्सियस, अगस्त सोलह पॉइंट एक सेल्सियस, सितंबर बारह पॉइंट दो सेल्सियस, अक्टूबर छः पॉइंट एक सेल्सियस, नवंबर शून्य पॉइंट शून्य सेल्सियस, दिसंबर माइनस पाँच पॉइंट छः सेल्सियस। वर्षा सेंटीमीटर में।
जनवरी एक पॉइंट शून्य सेंटीमीटर, फरवरी शून्य पॉइंट आठ सेंटीमीटर, मार्च शून्य पॉइंट आठ सेंटीमीटर, अप्रैल शून्य पॉइंट पाँच सेंटीमीटर, मई शून्य पॉइंट पाँच सेंटीमीटर, जून शून्य पॉइंट पाँच सेंटीमीटर, जुलाई एक पॉइंट तीन सेंटीमीटर, अगस्त एक पॉइंट तीन सेंटीमीटर, सितंबर शून्य पॉइंट आठ सेंटीमीटर, अक्टूबर शून्य पॉइंट पाँच सेंटीमीटर, नवंबर यह स्थान रिक्त छोड़ा गया है। दिसंबर शून्य पॉइंट पाँच सेंटीमीटर। वार्षिक वर्षा आठ पॉइंट पाँच।
गंभीरता से विचार कीजिए कि इन सब तथ्यों के बावजूद क्या हमारे पास इस निष्कर्ष पर पहुँचने के लिए पुष्ट प्रमाण हैं?
अभी आप सुन रहे थे ये पाठ। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.